अगर आपको कहा जाए कि ज़िंदगी के तीन चार साल या उससे भी ज़्यादा एक ऐसे टेस्ट की तैयारी में लगा दीजिए जिसके क्लियर होने का चांस तो फिफ्टी फिफ्टी है, लेकिन अगर क्लियर हो गया तो आप अपनी ज़िंदगी के साथ साथ समाज को भी काफ़ी हद तक संवार पाएँगे। तो क्या आप एक ऐसा रिस्क लेना चाहेंगे? जी हाँ, मैं यूपीएससी की ही बात कर रही हूँ। यूपीएससी दुनिया का दूसरा सबसे कठिन टेस्ट माना जाता है और बेशक हमारे देश का सबसे मुश्किल टेस्ट है। लेकिन आखिर ऐसी क्या चीज़ है जो कि इस परीक्षा को इतना कठिन बनाती है? दरअसल इस टेस्ट में तीन पड़ाव होते हैं, प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू। और अगर आप तीनों में से किसी भी पड़ाव से क्लियर नहीं होते तो आपको अगले साल फिर से शुरू से ही शुरुआत करनी पड़ती है। यूपीएससी को क्लियर करने वाले लोग आईएएस, आईपीएस और आईआरएस अफसर बनते हैं, जिनको सरकारी कुर्सी पर बैठकर समाज सुधार के लिए नीतियाँ बनाने का सुनहरा मौका मिलता है। अक्सर देखा जाता है कि यूपीएससी की तैयारी करने वाले लोग कितने कितने साल मेहनत करते हैं और फिर कहीं जाकर उनकी मेहनत रंग लाती है। लेकिन वाकई में ये एग्ज़ाम क्या इतना मुश्किल है? क्या आपके या मेरे जैसे लोग यूपीएससी में सफल नहीं हो सकते? इस बात का जवाब आईएएस मुकेश कुमार द्वारा लिखी गई ये किताब आप भी आईएएस बन सकते हैं में बहुत ही गहराई और सलीके से दिया गया है। यूपीएससी के तीनों पड़ाव से लेकर तीसरा पड़ाव क्लियर करने के बाद के भी तजुर्बे इस किताब में निचोड़ कर बताए गए हैं।